ओम शांती गुद मॉर्निंग आज मीठे बावा की 4-6-2020 के महावाक्य हैं विशेश पावा ने कहा कि हमें बेहत की पवित्रता को धारण करना है पावन दुनिया में जाना है सत्यूग में जाना है तो बेहत की पवित्रता मेरा तो एक्ष्य बावा दूसरा न कोई मन बुद्धी में केवल बावा केवल एक बावा इसको कहा पवित्रता जैसे पति व्रता नारी होती उसका एक से रिष्टा तो यहां बुद्धी का रिष्टा केवल एक्षे बाबा से और बाबा से अगर प्रापर्टी लेनी है बाबा ने कहा प्रापर्टी लेने के लिए कोई पुर्शार्थ की तो बात होती नहीं बच्चा पैदा वो प्रापर्टी के लिए क्या पुर्शार्थ करता है दो भगदार हई है, लेकिन फिर भी देखो, पढ़ता है, लिखता है, लायक बनता है तब माबब देखते हैं कि वो कुछ करने लायक है, तब उसको देते हैं अगर बच्चा नहीं है लायक तो उसको नहीं देंगे योग, अजय कहीं भी दान करते हैं तो बाबा केते तुम्हें भी सीश्वरी पढ़ाई को पढ़ना है और पुर्शार्थ करना है कि सब तरफ से बुद्धियोग तोड़ सब संबंद एक्षे बाबा से जोड़ना है योकि परमात्मा मात पिता बंधु सखा सब कुछ है तो आज हम सुनेंगे मीठे बाबा के महावाक्य सत्गुरु बाबा ने कहा मीठे बच्चे अभी तुम्हें बेहत की पवित्रता को धारण करना है बेहत की पवित्रता अर्थार्थ एक बाब के सिवाए और कोई याद ना आए आज का प्रशन है बाब से वर्सा लेने के पहले का पुर्शार्थ और उसके बाद की स्थिती में क्या अंतर होता है बाप से वर्सा लेने के पहले का पुर्शाथ और लेने के बाद की स्थिती का क्या अंतर होता है बावा ने कहा जब तुम बाप से वर्सा लेते हो तो देह के सब संबंदों को छोड़ एक बाप को याद करने का पुर्शाथ करते हो और जब वर्सा मिल जाता है तो बाप कोई भूल जाते हैं तो कि दुनिया में भी यही होता है प्रॉपर्टी बच्चों को मिल गई तो माबाप को भी देखो भूल जाते हैं तो सत्की उत्रिता में हम माबाप को परक्षे भाबा को भूल जाते हैं अभी वर्सा लेना है, इसलिए कोई से भी नया संबंद नहीं जोड़ना है, नहीं तो भूलने में मुसीबत होगी, नए रिष्टे बनाओ, उनको जोड़ो, फिर उनको भूलने की कोशिश करो, तो बाबा करें सब कुछ भूल, एक को याद करो, तो वर्सा मिल जाएगा, और मीठे मीठे रुहानी बच्चों प्रती बाब समझाते हैं, ग्यानी और अग्यानी किस किस को कहा जाता है, ये सिर्फ तुम राम्हण ही जानते हो, ग्यान है पढ़ाई जिससे तुम जान गए हो कि हम आत्मा है, तो ये नौलेज मिल गई, और वो परमपिता परमात्मा है, तुम जब वहां से मदुबन आते हो, तो पहले जरूर अपने को आत्मा समझते हो, कि हम बाबा से मिलने जा रहे हैं, बाबा शिव बाबा को कहते हैं, शिव बाबा है प्रजापिता ब्रमा के तन में, वो भी बाबा हो गया, तुम घर से निकलते हो, तो समझते हो हम बाब दादा के पास जाते हैं, तुम जिठी में भी लिखते हो बाब दादा, शिव बाबा, ब्रम्ह दादा, हम बाबा के पास जाते हैं, बाबा कल्प कल्प हमसे मिलते हैं, बाबा हमको बेहत का वर्सा देते हैं, बेहत पवित्र बनाए, पवित्रता में हद और बेहत है, तुम प बेहत पवित्रता सिवाए एक बाप के और कोई की याद ना आए इसको कहते हैं बेहत की पवित्रता अनलिमिटेड जब वो सतियां होती थी तो उनका देखो एक रिष्टा उनके अंदर कितना भल होता था पहले की समय में तो एक मनुष्य से रिष्टा होने से इतना ताकत है क एक से बुद्धि साधी और यहां भगवान से हम साधेंगे तो कितना ताकत होगी उस पवित्रता में आपका अलपना करो तो बाबा कह रहे वो बाबा बहुत मीठा है उँच ते उँच भगवान है और बेहत का बाप है सभी का बाप है तुम बच्चों ने ही तो पहचाना है बेहत का बाप सदय भारत में ही आते हैं आकर बेहत का सन्यास कराते हैं सन्यास भी मुख्य है जिसको वैराग्य कहा जाता है बाप सारी पुरानी छीछी दुनिया से वैराग्य दिलाते हैं बच्चे इनसे बुद्धी का योग हटा दो इनका नाम ही है नर्क दुखधाम, खुद भी कहते रहते हैं, कोई मरते हैं तो कहते स्वर्गवासी हुआ, तो नर्क में था ना, अभी तुम समझते हो ये जो कहते हैं वो भी राइट, वो भी रॉंग है, कि कोई मरा तो कहेंगे स्वर्गवासी हुआ, तो क्या राइट बोल तो स्वर्ग में तो गया नहीं, बाप राइट बात बताते हैं, वच्चे स्वर्गवासी बनने के लिए मैं तुम्हें जो शिक्षा दे रहा हूं से धारण करना, ये अभी ही पुर्शार्थ करना होता है, स्वर्गवासी बनने के लिए भी सिवाए बाप के और कोई कर रहे हो कौन सा 21 जन्मों के लिए स्वर्गवासी बनने का और बनाने वाला है बाप उनको कहा ही जाता है Heavenly God Father खुद आकर कहते बच्चों हम पहले तुमको शांती धाम ले जाओंगा मालिक है ना शांती धाम जाकर फिर आएंगे सुख धाम में पार्ट बजाने हम शांती धा जाएंगे तो सब धरम वाले शांती धाम जाएंगे बुद्धी में ये सारा ड्रामा का चक्र रखना है हम सब जाएंगे शांती धाम फिर हम ही पहले आकर बाप से वर्सा पाते हैं जिससे वर्सा पाना होता है उनको याद तो जरूर करना है जिससे प्रॉपर्टी लेनी है उनको याद तो जरूर करना है बच्चे जानते हैं वर्सा मिल जाएगा तो फिर बाप की याद भूल जाएगी वर्सा बहुत सहजरीती मिलता है बाप सम्मुक कहते मीठे बच्चों तुमारे जो भी देह के संबंद है सब भूल जाओ अभी कोई भी नया संबंद नहीं जोडना है अगर कोई भी संबंद जोडेंगे तो फिर उनको भूलना पड़ेगा क्योंकि जाना है सबको वापस अब फिर नया रिष्टा जोड लिया तो फिर क्या होगा तो भूलने की मेहनत करो अब समझो बच्चा वह बच्ची पैदा हुए तो वह भी मुसीबत हुई एक्स्ट्रा याद बढ़ी ना अब उसको फिर भूलना पड़ेगा वाप करें सबको भूलना है बाबा कहते बच्चे सबको भूलो एक को याद करना है वह हमारा मात, पिता, टीचर, गुरु, आदी सब कुछ है एक बाब के बच्चे हम भाई बहन है चाचा, मामा, आदी का कोई संबंद नहीं यह एक ही समय है जबकि भाई बहन का संबंद ही रहता है ब्रह्मा के बच्चे, शिवाबा के बच्चे भी हैं तो पोत्रे-पोत्रियां भी है ब्रह्मा के बच्चे, शिवाबा के पोत्रे-पोत्रियां उनके बच्चे भी है क्योंकि शिवाबा आत्मा का पिता है और ब्रह्मा के बच्चे, इसलिए पोत्रे-पोत्रियां भी है तो बावा करें तो पक्का पुद्धी में याद आता है ना नमबरवार पुर्शार थनुसार स्वधर्शन चक्रधारी तुम बच्चे चलते फिरते बनते हो तुम बच्चे इस समय चैतन्य लाइट हाउस हो क्या वावा ने कहा थैं तुम बच्चों को चलते फिरते लाइट हाउस बनते है तुमारी एक आँख में मुक्ती धाम दूसरी आँख में जीवन मुक्ती धाम है वह लाइट हाउस जड़ होते हैं और तुम बच्चे चैतन्य हो तुम्हें ज्यान का नेत्र मिला है, तुम ज्यानवान बन, सब को रास्ता दिखाते हो, बाप भी तुम्हें पढ़ा रहे हैं, तुम जानते हो ये दुख धाम है, हम अभी संगम पर हैं, बाकी सारी दुनिया कल्योग में है, संगम पर बाप बच्चों के साथ बैठ बात करते हैं, और बच्चे भी यहां आते हैं, कोई-कोई लिखते हैं, बाबा फलाने को ले आवे, अच्छा है, गुन उठाएगा, शायद तीर लग जाए, तो बाबा को भी तरस पड़ता है, कहते बाबा धारना तो कुछ नहीं, ग्यान समझता नहीं है, लेकिन आएगा तो बाब कुछे जानते हो, यह है पुर्षोत्तम संगम यूग, इस समय ही तुम पुर्षोत्तम बनते हो, कल यूग में सब हैं कनिष्ट पुरुष, जो उत्तम पुरुष लक्ष्मी नाराण को नमन करते हैं, सत्यूग में कोई भी किसको नमन नहीं करते हैं, यहां की यह सब बाते वहां होती ही नहीं है। ये भी बाप समझाते हैं। अच्छी रीती बाप की याद में रह सर्विस करेंगे, तो आगे चल तुम को साक्षात्कार भी होते रहेंगे। तुम कोई की भी भक्तियादी नहीं करते हो बाबा उमको भक्त थोड़े बना रहा है कि जुकते रहो बाबा उमें अपना बच्चा बना रहा है बच्चा माने हगदार प्रॉपर्टी का अधिकारी भक्त तुम मांगते रहते हैं तो बाबा करें तुम किसी को तो वो भक्ति आदी नहीं करते हो तुमको बाप सिर्फ पढ़ाते घर बैठे आपे ही साक्षतकार आदी होते रहते बहुतों को ब्रह्मा का साक्षतकार होता है उनके साक्षतकार के लिए कोई पुर्शार्थ नहीं करते बेहत का बाप इन द्वारा साक्षतकार कराती है भक्ती मार्ग में जो जिसमें जैसी भावना रखते हैं उसका साक्षतकार होता है अभी तुमारी भावना सब से उंच ते उंच बाप में है तो बिगर मेहनत बाप साक्षतकार कराते रहते हैं कि छुरूमें कितना ध्कान में जाते थे आप भी आपस में आपकास में भैट ध्यान में चले आ या विस उंद कशने तो रहाएं थी नजोटे थे बच्छे गुटे ती योग में और सब पांउम् है को युट इल उन्वाव कर के आती थी सब बच्छे थे करें PG दुनिया में हाहकार होगा और बावा अपने बच्चों को इनी साक्षतकार के द्वारा बहलाएगा और उसी में आत्मा शे बावा के पास चली भी जाएगी तो देखो हस्ते मुस्कुराते जाएगी जैसे ये खेल हो गया चलो भैकूंठ चले एक दो को देख चले जाते थे नlooking फिर वही रिपीट होगा तुम जानते हो हमी इस धर्म के थे सत्यूप में पहले पहले ये धर्म है इन्म से पावा केरे इनमें बहुत सुख है सबसे ज़्यादा सुख इसमें देवि देवता धरम तो धीरे-धीरे कलाय कम होती जाती है, जो सुख नए मकान में होता है, वो पुरानी में नहीं है, थोड़े समय के बाद वो भबका कम हो जाता है, स्वर्ग और नर्ग में तो बहुत फर्ग है, कहां स्वर्ग, कहां ये नर्ग, तुम खुशी में रहते हो, ये भी जानते हो, बाप की याद भी पक्की ठहरेगी, हम आत्मा हैं, यही भूल जाते हैं, तो फिर दे अभिमान में आ जाते हैं, यहां बैठे हो, तो भी कोशिश करके अपने को आत्मा निश्चे करो, तो बाप की याद रहेगी, देह में आने से फिर देह के सब संबंद याद आ जाएगे, एक ला है, जहां शरीर देखेंगे, तो फिर उसके सारे रिष्टे, नाते, उसकी कमी, कमजोरी, उसकी अच्छाई, बुराई, सब याद आएगे, तो बाबा कहे रहे, आखों से भल किसको भी देखो, घूमो फिरो, सिर्फ आत्मा को बाबा को याद करना है, यह महनत करनी है, तो बाबा क्या कह रहे है, कहां स्वर, कहां ये नर्थ, तुम खुशी में रहते हैं, यह भी जानते हो, बाब की याद भी पक्की ठहरेगी, हम आत्मा हैं, यही भूल जाते हैं, तो फिर दे अभिमान में आ जाते हैं, यहां बैठे हो, तो भी कोशिश करके अपने को आत्म निश्चे करो तो बाप की याद भी रहेगी देह में आने से फिर देह के संबंद याद आ जाते हैं एक ला है तुम गाते भी हो मेरा तो एक शिव बाबा दूसरा ना कोई बाबा हम बलिहार जाएंगे वो अभी समय है एक को ही याद करना है बाबा करे शरीर निर्वाह में रहे आत्मा को अपने माशो को ही याद करना है कोई किसी सखी से प्रीथ हो जाती है तो फिर उनकी याद ठहर जाती है फिर वो रग डूतने में बड़ी मुश्किलात होती है पूछते बाबा ये क्या है बाबा कैते है अरे तुम नाम रूप में क्यों फस्ते हो एक तो तुम देविमानी बनते हो और दूसरा फिर तुमारा कोई पास्ट का हिसाब किताब है तो ना वो धोखा देता है इसला हिसाब किताब है आत्मा से लगर लग जाती है बाबा कहते है इन आखों से जो कुछ देखते हो उनमें तुमारी बुद्धी ना जाए तुमारी है कि हम को शिवाबा पढ़ाते हैं ऐसे बहुत बच्चे है जो यहां बैठे हैं परन तुबाप को कभी याद भी नहीं करते है एक क्या रिजल बाबा ने सुना दीए और कई तो यहां बैठे भी याद में नहीं रह सकते हैं, तो अपने को देखना चाहिए, कि हमने कितना श्रवाबा को याद किया, नहीं तो चार्ट में रोला पड़ जाएगा, भगवान कहते मीठे बच्चों मुझे याद करो, अपने पास नोट करो, जब चाहे याद में बैठ जाओ, खाना खाकर चक्कर याद में बैठो क्योंकि यहां कोई गोरत दंदा तो है नहीं, मदबन जाते हैं, वहां तो कोई कामकाज है नहीं, तो बाबा को याद करो, ना खाना बनाना, ना सबजी लानी है, ना बच्चों को पढ़ाना है, सब तरफ से फ्री, फिर जो कामकाज छोड़ कर आए हो, वो कोई कोई की बुद्धी में आता रहता है, बड़ी जबदस्त मंजिल है, मदुबन में कोई काम नहीं है, लेकिन बाबा क्या कहरे है, जो काम छोड़ के मदुबन पहुंचे, फिर वहां रहके वो याद आता है, कहीं ऐसा तो नहीं, ऐसा हो गया, और फिर फोन करेंगे, तो में तुमने कितना टाइम वेस्ट किया है, दिन प्रति दिन गिरते ही रहते हो, क्रश्न का दीदार हुआ, बहुत खुशी हो जाती है, मिलता तो कुछ भी नहीं है, बाब का वर्सा तो एक ही बार मिलता है, अब बाबा कहते है, मेरी याद में रहो, तो तुम्हारे जनम जन मांतर के पाप मिट जाए, स्वर्ग का पास्पोर्ट उनी बच्चों को मिलता है, किसको मिलेगा, जो याद में रहकर अपने विकर्मों को विनाश कर कर्माती तवस्था को पाते हैं, नहीं तो बहुत सजा खानी पढ़ती है, बाबा और भी राय देते हैं, अपने ताज व ठकत का फोटो अपने पॉकेट में रख दो, याद रहे हैं, याद रहीज़ विक रहाइदे ताज ठकत का फोटो कि जो, और फिर उस Г्रökने पाप में रखो, यह हमको ऐसा बनना है, ना, इनसे हम यह बन रहे हैं, शिवावा उतना उंच्या देखो, बना रहे हैं, जिटना देखेंगे उतना शिवाबा को याद करेंगे, फिर उसमें ही मोह लग जाएगा, हम ये बन रहे हैं, नर से नारण, चित्र देखकर खुशी होगी ना, शिवाबा याद आएगा, ये सब उर्षाथ की युक्तिया हैं, बाबा ने भी पहले देखो बच्चों के खिचवाए, लच मिनारण के ड्रेस पहन के खिचो, परिष्टे वाली खिचो, मदबन में भी देखो बनाया ना, सब के जो मीटिंग में सब गए जाते भाई बहने, आनन्या, तो उनको सब को तीनो प्रकार की ड्रेस पहना पहना के एक एक दिन उसकी अन्भूती कराई गई बहुत अच चितर देखकर खुशी होगी, शिबाबा भी याद आएगा, ये सब पुर्शाट करने की बाबा युक्तियां बताते हैं, कोई से भी तुम पूछो सत्यनारण की कथा सुनने से क्या होता है, हमारा बाबा हमको सत्यनारण की कथा सुना रही है, कैसे 84 जनम लिये हैं, वो भी हिसाब तो चाहिए ना, सब तो 84 जनम नहीं लेंगे, दुनिया को तो कुछ भी पता नहीं है, ऐसे ही मुख से सिर्फ कह देते हैं, इसको कहा जाता है, थेयोरी है ना, वो तो खाली मुख से बोलते हैं, यहां थेयोरी है, जो काम होता, जो बाबा सिखा रहा है, उसको थेयो तुम स्वदर्शन चक्रधारी बनकर विश्नोपुनी में आते हो, यह है नई बाते, रामराज्य जूट खंड, फिर सच खंड रामराज्य होगा, चित्रों में बड़ा क्लियर है, अभी इस पुरानी दुनिया का अंत है, पांच हजार वर्ष पहले भी विनाश हुआ था, साइंस दान जो भी है, उन्हों को ख्याल में आता है, कि हमको कोई प्रेरक है, जो हम सब, हम ये सब कर रहे हैं, समझते भी हैं, हम ये करेंगे तो इनसे सब खतम हो जाएंगे, पर अंत परवश है, डर लग गया हुआ है, समझते घर बैठे एक बाम छोड़ेंगे, तो सब कर देंगे, एरो प्लेन पेट्रोल आदी की भी दरकार नहीं रहेगे, विज्ञान देखो, इतना फास्ट हो गया, विनाश तो जरूर हो नहीं है, नई दुनिया सत्युक था, क्राइस्ट से तीन हजार वर्ष पहले भारत स्वर्ग था, फिर अब स्वर्ग की स्थापना हो रही है, आगे चल समझेंगे, तुम जानते हो, इस थापना जरूर हो नहीं, इसमें तो पाई का भी संशय नहीं, ये ड्रामा चलता रहता है, कल पहले माफिक, ड्रामा जरूर पुर्षार्थ कराएगा, ऐसे भी नहीं जो ड्रामा में होगा, सो होगा, पूछते पुर्षा अगर कभी कोई रह न सके, तुम पुर्षार्थ कर रहे हो न, कहां कहां से बच्चे आते हैं, पुर्षार्थ करते हैं, कहते हैं, बाबा हम भूल जाते हैं, अरे शुबाबा तुमको कहते हैं, मुझे याद करो, किसको कहा, मुझे आत्मा को कहा न, तो बाप आत्माओं से ह बात करते हैं शुबाबा ही पतिक पावन है ये आत्मा भी उनसे सुनती है तुम बच्चों को ये पक्का निश्चे रहना चाहिए कि बेहत का बाप हमको विश्व का मालिक बनाते हैं वह है उच ते उच प्यारे ते प्यारा बाप भक्ती मार में उनको ही याद करते थे गाते भी है तुमरी गत्मत न्यारी तो जरूर मत दी थी ना अब तुम्हारी बुद्धी में है इतने सब मनुष्य मात्र वापस घर जाएंगे विचार करो कितनी आत्माई है सब का सिजरा है सब आत्माई फिर नंबर वार जाकर बैठे क्लास ट्रांसफर होता है तो नंबर वार बैठती है ना तुम भी नंबर वार जाते हो छोटी बिंदी आत्मा नंबर वार जाकर बैठेगी फिर नंबर वार आएगी पार्ट में यह है रुद्र माला बाबा कहते इतने करोड़ आत्माओं की मेरी माला है जो भगवार के गल बना हुआ है कहा भी जाता है बना बनाया ड्रामा है कैसे ये ड्रामा चलता है सो तुम बच्चे जानते हो सब को यही बताओ कि अपने को आत्मा समझ बाप को याद करो तो तुम्हारे भी कर्म बिनाश होंगे, फिर तुम चले जाएंगे, ये महनत है, सब को रास्ता बताना है, तुम्हारा फर्ज है, सब को रास्ता बताना, तुम अच्छो का, बाबा करे फर्ज है, तुम कोई देहधारी में नहीं फसाते हो, बाबा तो कहते हैं, मुझे याद करो तो पाप हस्म हो जाएंगे बाप डायरेक्शन देते हैं तो तो करना पड़ेगा पूछने की क्या बात है कैसे भी करके याद जरूर करो इसमें बाबा क्या क्रपा करें याद करना हमारा काम है बाबा क्या क्रपा करेंगे बाबा कहते यह क्रपा करो कि तो मुझे याद कर करो और बाबा से पाओ फिर सुक्षानती याद तुमको करना है क्योंकि वर्सा तुमको लेना है बाप स्वर्ग कर चाहिता है तो जरूर स्वर्ग का वर्सा मिलेगा अभी तुम जानते हो यह जाड़ पुराना हो गया है इसलिए पुरानी दुनिया से वैराग्य है इनको कहा जाता है बेहत का वैराग्य है वहट योगियों का है हद का वैराग्य वो बेहत का वैरागी सिखला न सके बेहत के वैराग्य वाले फिर हद का कैसे सिखलाएंगे अब बाबा कहते सिखी लदे बच्चे तो तुम क्या कहत तो भी कहते हो कितना सिकी लदा बाबा है तिरसर जनम बाप को याद किया है बस हमारा तो एक बाप दुस्ता ना कोई यह पक्का करना इसी को कहा बेहत की पवित्रता अच्छा मीठे मीठे सिकी लधे बच्चों प्रति मात पिता बाब दादा का याद प्यार और गुद मॉर्निंग रुहानी बाब की रुहानी बच्चों को नमस्ते हम रुहानी बच्चों की मात पिता बाब दादा को याद प्यार नमस्ते और गुद मॉर्निंग शुक्रिया बाबा शुक्रिया बेहर दिल से शुक्रिया आधारना के लिए मुर्ली का मुख्य सार है स्वर्ग में जाने का पासपोर्ट लेने के लिए बाप की याद से अपने विकर्मों को विनाशकर करमातीत अवस्था बनानी है सजाओं से बचने का पुर्शार करना है सेकेंड पॉइंट है ज्यान वान बन सब को रास्ता बताना है चैतन लाइट हाउस बनना है एक आँख में शांती धाम दूसरी आँख में सुख धाम रहे इस दुख धाम को भूल जाना है और आजमीठे बाबा का वर्दान है अपने डबल लाइट स्वरूप द्वारा आने वाले विगनों को पार करने वाले तीवर पुर्शार्ती भवा आने वाले विगनों में ठकने वा दिल शिकस्त होने के बज़ाए सेकेंड में स्वयम के आत्मिक जोती स्वरूप और निमित भाव के डबल लाइट स्वरूप द्वारा सेकेंड में हाई जम्प दो समझ में आया बाबा केरे आने वाले विगनों में ठकना नहीं है दिल शिकस्त नहीं होना बलकि एक सेकंड में अपने आत्मिक स्वरोग, जोती स्वरोग है न, उसमें टिक जाओ, और दूसरा निमित भाओ, मैं आत्मा निमित हो, करावन हार्षय बाबा है, तो ये दो चीजों से हम हाई जम ते सकते हैं, विग्नु रूपी पत्थर को तोड़ने में समय नहीं गवा जम पर लगाओ, जहां कूद सकते तो उसको तोड़ के आगे रास्ता बनाने स्क्या फायदा है, और सेकंड में पार हो जाओ, थोड़ी सी विश्मरती के कारण सहज मार को मुश्किल नहीं बनाओ, अपने जीवन की भविश श्रेष्ट मंजिल को इस पश्ट देखते हुए तीवर पुर्शार्ती बनो, जिस नजर से बाब दादा व विश्व आपको देख रही है, उसी श्रेष्ट स्वरूप में सदा इस्थित रहो, जिस नजर से भगवान देख रहा है, विश्व की आत्माएं देख रही है, पाबा करे उसी श्रेष्ट स्वरूप में सदा इस फित रहो और आज का स्लोगन है सदा खुश रहना और खुशी बाटना यही सबसे बड़ी शान है बड़ी शान नहीं होना है तो सदा खुश रहो और खुशी बाटो चा ओम शान्ती ओम शान्ती ओम शान्ती